राधे राधे दोस्तों, housie things में आपका स्वागत है। आज हम आपको 3-4 नंबर laddu gopal के लिए ये sharad purnima special dress बनाना बताएंगे। ये हमने प्लेन कपड़े से बनाई है। ये 3-4 नंबर laddu gopal के लिए बनाई है, लेकिन ये 5 नंबर laddu gopal को भी आराम से आ जाएगी। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे जाके क्लिक कर दें, जिससे कि हमारे वीडियो का आने वाला नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। इसके साथ हमने ये पगड़ी भी बनाई है। इसे बनाना बहुत इजी है, तो देखते हैं इसे हमने कैसे बनाया है। 4 नंबर laddu gopal की पोशाक बनाने के लिए ये हमने वाइट कलर का कपड़ा लिया है। इसकी लंबाई हमने 34 इंच और चौड़ाई इसकी हमने 3.5 इंच ली है। अब इसी के नाप का हम अस्तर लेंगे। इसके ऊपर इसको हम ऐसे उल्टा रखेंगे, ऐसे, और इधर किनारी से हम सिलाई लगाएंगे। इसमें हमने ये सिलाई लगा ली है एक साइड। अब हम इसको सीधा करेंगे। हम ऐसे करेंगे। अब इसके दोनों किनारों पर और ऊपर साइड हम सिलाई लगाएंगे, इधर ऊपर और इसके दूसरे साइड। इसके तीनों तरफ हमने सिलाई लगा ली है। अब जो एक्स्ट्रा अस्तर है उसको हम कट कर देंगे। एक्स्ट्रा अस्तर हमने कट कर दिया है। अब हम ये गोटा लेंगे, इसको ऐसे लगाएंगे। आधा हम इसके नीचे रखेंगे, आधा ऊपर, इस तरह से रखते हुए इधर हम सिलाई लगाएंगे। नीचे साइड हमें ऐसे सिलाई लगानी है। इसमें हमने ये लेस लगा दी है इस तरह से। अब हम इसके ऊपर ये पतला वाला गोटा लगाएंगे, ऐसे रखेंगे और सिलाई लगाएंगे। ऐसे ही हमें इसे इधर, इधर और इधर 3 लाइनें बनानी हैं। अभी बना के दिखाते हैं। इसमें हमने ये लेस लगा ली है। अब दोनों किनारे को हम ऐसे फोल्ड करेंगे इस तरह से और हम सिलाई लगा देंगे, इधर भी और इधर भी। अब इसे हम साइड से रखेंगे। अब एक पट्टी और लेंगे। इसकी लंबाई हमने पंद्रह इंच और चौड़ाई इसकी दो इंच ली है। अब हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे ऐसे और इधर हम सिलाई लगा देंगे। इसमें हमने ये लेस लगा ली है। अब इसके ऊपर हम ऐसे पतला वाला गोटा रखेंगे इस तरह से और इस पे हम सिलाई लगाएंगे। इसमें हमने ये लेस लगा ली है, इतना रेडी हो गया है। अब हम इसको ऐसे रखेंगे इस तरह से और इधर से सिलाई लगाएंगे साढ़े चार इंच तक। इसे हमने रेडी कर लिया है। अब इसको रखेंगे साइड से। इसके दोनों तरफ हमने ये सिलाई लगा ली है। अब इसमें हम प्लेट बनाएंगे। प्लेटें हमें बहुत ही घनी बनानी है इस तरह से और सिलाई लगाते जाएंगे। इसमें हमने प्लेटें बना ली हैं, ये घेर बन गया है। अब हम इसको ऐसे रखेंगे, ऐसे उल्टा इस तरह से, और इसके सेंटर पर हम इसको रखेंगे ऐसे और इधर हम सिलाई लगा देंगे। इसमें हमने इसे जोड़ लिया है, इस पर सिलाई लगा दी है। अब इधर हम नेफा लगाएंगे तो इसी के नाप से आधा इंच लंबी एक पट्टी लेंगे। की लंबाई हमने पाँच इंच और चौड़ाई दो इंच ली है। अब हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके पीछे ऐसे रखेंगे और सिलाई लगाएंगे इधर ऐसे। इधर हमने सिलाई लगा ली है। अब हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे, बीच में डोरी रखेंगे। बस हमें ये देखना है कि सिलाई हम डोरी पे ना लगाएं। इसको ऐसे रखेंगे और इधर किनारी से हम सिलाई लगाएंगे। इसमें हमने डोरी लगा ली है और सिलाई भी लगा दी है। डोरी में हमने लटकन लगा लिए हैं। ये हमारी ड्रेस बन गई है। अब हम बनाएंगे मुकुट। उसके लिए हमने ये ये कपड़ा लिया है। इसकी लंबाई हमने साढ़े दस इंच और चौड़ाई ढाई इंच ली है। अब हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे दोनों साइड से और फिर ऐसे फोल्ड करेंगे और इस पे हम सिलाई लगाएंगे। इसमें हमने सिलाई लगा ली है। अब जिस साइड हमने सिलाई लगाई है उधर हम ये गोटा लेस लगाएंगे, आधी ऊपर आधी नीचे, और ऐसे करके इस पे हम सिलाई लगा देंगे। इसके बाद हम ये पतली वाली गोटा लेंगे, उसको ऐसे रखेंगे और सिलाई लगाएंगे और इधर रखेंगे और सिलाई लगाएंगे। अभी हम इसे कंप्लीट करके दिखाते हैं। इसमें हमने लेस लगा ली है। अब हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और अपने laddu gopal के सिर के नाप के बराबर इसको ऐसे रखेंगे, इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और जितनी जो एक्स्ट्रा है इसको हम कट कर देंगे। इसमें हमने सिलाई लगा ली है। ये हमारी पगड़ी और पोशाक बन गई है।